हाँ तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि सीमेंट की जांच आप घर पे भी कर सकते हैं। अगर आप अपना घर बना रहे हैं और सीमेंट खरीद के मार्केट से ला रहे हैं, उसकी क्वालिटी चेक करना है घर पे ही, तो कैसे करेंगे वही हम इस वीडियो में बताएंगे। तो पहला पॉइंट ये है कि सीमेंट का रंग जो है विशेष प्रकार का हंसा धूसर होना चाहिए, यानी कि ग्रे कलर का होना चाहिए। तो उसको हाथ में लेके चेक कर लेना और वो पूरा यूनिफॉर्म होना चाहिए, मतलब जितनी भी सीमेंट उसमें है वो एकदम ग्रे कलर की दिखनी चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं साइड की वीडियो हम दिखा रहे हैं, हाथ में लेके इस सीमेंट को आपको दिखा रहे हैं, पूरा यूनिफॉर्म कलर में है, पूरी ग्रे कलर में है। तो ये पहला टेस्ट ये पास हो जाता है, ठीक है। दूसरा क्या होता है, पहले टेस्ट में तो हमने कलर देख लिया, समांग रूप से है यानी यूनिफॉर्मली है। दूसरा क्या करेंगे, सीमेंट के ढेर में हाथ डालेंगे, ठीक है। जैसे कि हमने तसले में निकाल लिया है सीमेंट को और उसमें हाथ डालेंगे और अनुभव करेंगे ठंडापन का। अगर ठंडापन का अनुभव हुआ तो ये सीमेंट सेकंड जो टेस्ट है वो भी पास कर जाता है। तो ये कमेंट में आप कमेंट करिएगा कि आपको क्या फील हुआ था सीमेंट में हाथ डालने पे, सीमेंट के बोरी में हाथ डालने पे। तो हमें तो ठंडा फील हो रहा है, तो ये भी टेस्ट ये पास है साइड पे, ठीक है। दो टेस्ट हमने कर लिया, कलर टेस्ट कर लिया और सीमेंट को हाथ में डाल के चेक कर लिया, ठीक है। इसके बाद से थर्ड टेस्ट जो होता है, सीमेंट को क्या करना है, उंगलियों के सहारे मसलना है, ठीक है। उंगलियों के बीच में मसलने से चिकनापन का अनुभव होना चाहिए, जैसे लगना चाहिए कि एकदम मतलब चिकनापन है, आपको फील होगा चिकनापन क्या होता है। ये फील्ड टेस्ट होता है, हाथ में लेके और उंगलियों से इसको मसलना है। तो जैसा कि हमने मसल के देख रहे हैं तो हमें काफ़ी ज़्यादा चिकनापन महसूस हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी चिकना है, ठीक है। तो थर्ड टेस्ट भी आ, पास हो गया। चिकनेपन का मतलब कि काफ़ी महीन होना चाहिए। इसके बाद चौथा टेस्ट क्या होता है, सीमेंट को देख लेना है कि वो नमी तो नहीं है, गीला तो नहीं है। होता ये है कि सीमेंट का ढेर आप जहाँ लगाते हैं वहाँ कभी-कभी बारिश वगैरह या फिर कहीं से भी पानी आ जाता है। जैसा कि देख सकते हैं ये मिट्टी गीली है, यहाँ पे पानी आ गया था। तो इसका टेस्ट हमें करना है कि सीमेंट गीला होने की वजह से जम तो नहीं गया है। तो जैसा कि ये देख सकते हैं, हमने इस तिरपाल को हटा के जब हमने टेस्ट किया तो इसमें से कई सीमेंट दो तीन बोरा ऐसा है जिस पे हमने जब लात से मारा तो वो पूरा हार्ड हो चुका है, ठीक है। और देख सकते हैं ये सीमेंट है, इसको लात से मार रहे हैं तो पूरा ये हार्ड हो चुका है, तो ये तो जम चुका है नमी की वजह से, जबकि ये सीमेंट एकदम नया है लेकिन नमी की वजह से ये जम चुका है कल की बारिश में, और बाकी सीमेंट सही है। इसके बाद से एक और टेस्ट है, सीमेंट को अपने मुट्ठी में लीजिए और पानी में डाल दीजिए। अगर वो सीमेंट बैठ जाता है, पानी में डालने पे वो सीमेंट एकदम नीचे तली में बैठ जाता है तो वो सीमेंट पास है। अगर वो सीमेंट का ढेली टाइप का बन के ऊपर में तैरने लगे सीमेंट, तो मतलब सीमेंट सही नहीं है। तो ये टेस्ट भी पास होता है। सीमेंट हमने पानी में डाला एक मुट्ठी और सीमेंट पूरी तरीके से नीचे बैठ गया है। बाकी ऊपर में हल्का फुल्का ये दिख रहा है वो कलर है, वो केमिकल वगैरह जो होता है वो दिखता है, बाकी ये टेस्ट हमने कर लिया। इसके बाद से एक और टेस्ट होता है, जब सीमेंट में थोड़ी बाकी ये एक अंतिम टेस्ट ये होता है कि सीमेंट में ढेली या फिर रोड़ियाँ नहीं बनी होनी चाहिए। अगर रोड़ियाँ और ढेलियाँ बनी हैं, अगर हम अंगूठे से दबाने से वो ढेलियाँ या रोड़ियाँ टूट जाती हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन वो हार्ड हो जाए, उंगली से दबाने पे नहीं टूटे तो वो सीमेंट ख़त्म है, ठीक है। लेकिन अगर ढेले या रोड़ियाँ बन गई हैं और उंगली से मसलने पे वो टूट जा रही हैं तो वो सीमेंट सही है। और बाकी अंतिम एक और टेस्ट कर सकते हैं आप, सीमेंट का एक्सपायरी चेक कर सकते हैं, बाकी ये सब परफेक्ट टेस्ट है।